तो आज हम बात करने वाले हैं साउथ अमेरिका के थर्ड वीडियो में। दो वीडियो हमने इसके पहले बना दिए हैं, आप उसको देख लें, उसके बाद आप इसे देखें। तो आज हम बात करने वाले हैं साउथ अमेरिका के एनिमल्स यानी वाइल्ड लाइफ के बारे में। सबसे पहले जो पहला फैक्ट आपको याद रखना है वो है कि साउथ अमेरिका में जो लार्जेस्ट बर्ड है, लार्जेस्ट बर्ड ऑफ प्रे, शिकारी पक्षी, वो है कैंडोर। कैंडोर का साइज़ आप ऐसे इस पिक्चर से समझ सकते हैं, ये देखिए, यानी कि आपके <clears throat> किसी इंसान का ये दोनों हाथ फैला के इतना बनेगा। और ये कैंडोर का आप देखिए साइज़, पंखों को मिला दे, ये बन रहा है, ठीक है। और ये भी वही है कैंडोर, शायद इसको जटायु भी कहीं कहीं बोल दिया जाता है। तो ये हो गई बात। फिर नेक्स्ट, सॉरी, <clears throat> जो नेक्स्ट एनिमल है वो है एनाकोंडा। ये एक पाइथन है और इसे आप, मुझे ऐसा लगता है कि आपने इसकी पिक्चर देखी ही होगी। 10 से 12 मीटर होता है इसका लेंथ। अच्छा, और भी जो एनिमल्स हैं उसमें एक आर्माडिलो है। आर्माडिलो ये भी साउथ अमेरिका में मिलता है। आर्माडिलो जो है ये देखिए, ये कुछ इस टाइप से होता है। इसकी खास बात क्या है कि ये जो आर्माडिलो है, जब इसको लगता है कि आसपास खतरा है, <clears throat> अगर इसको ऐसा लगा कि आसपास खतरा है, तो ये बिल्कुल गोल गेंद जैसा हो जाता है, इस तरह से। ये देखिए, बिल्कुल बॉल जैसा हो जाएगा ये, इस तरीके से ये, ठीक। तो एक तो हमने देखा कि भाई कैंडोर यहाँ मिलता है, दूसरा एनाकोंडा, उसके बाद आर्माडिलो, ठीक। फिर यहाँ एक ना उड़ सकने वाली चिड़िया भी है, रिया, रिया, ठीक। तो आप यहाँ देखिए कुछ बर्ड्स हमने यहाँ पे ली हुई हैं। पहले तो रिया को देख लें, ये देखिए, ये है भाई, इसका हाइट आप देख सकते हैं क्या है, ठीक है, ये हाइट है। अब इसके अलावा ये, ठीक है भाई। अब इसके अलावा देखिए, अगर और भी जो बर्ड्स हैं जो नहीं उड़ सकती हैं, उसमें से आप ये इंसान की हाइट आप देखिए, लगभग साढ़े छः फीट का इंसान इस हाइट का दिखाई देता है, ठीक है, ये। अब इसके कंपैरिजन में आप ऑस्ट्रिच को देखिए, ऑस्ट्रिच जो अफ्रीका में मिलता है, ठीक, इसका हाइट लगभग जा रहा है एट फीट समथिंग। फिर इसके बाद एमू ऑस्ट्रेलिया में मिलता है ये, ठीक, एमू ऑस्ट्रेलिया में, इसका भी हाइट लगभग सात फीट है। फिर इसके बाद ऑस्ट्रेलिया में ही और पापुआ न्यू गिनी में मिलता है कैजोवेरी, तो कैजोवेरी का ये हाइट है। उसके बाद फिर नंबर आता है रिया का, लगभग चार फीट, साढ़े चार फीट। इसके बाद एक और है न्यूजीलैंड में, यहाँ न्यूजीलैंड लिखा हुआ, ठीक, न्यूजीलैंड में कीवी, ये कीवी है भाई, छोटा सा है। और इसके बाद एक साउथ अमेरिका में टिनामाओ भी मिलता है, ये भी नहीं उड़ सकता है, ठीक है, मुर्गी जैसा हो गया। तो भाई ये कुछ हमने बर्ड्स के नेम आपको बता दिए, उनका नेटिव प्लेस बता दिया कि जहाँ वो मिलते हैं। यहाँ भी वही दिखा रखा है, तो ये देख लीजिए, अफ्रीका में है ऑस्ट्रिच, साउथ अमेरिका में हमने दिखा दिया रिया को, ऑस्ट्रेलिया में हमने दिखा दिया एमू को, और कीवी दिखा दिया हमने न्यूजीलैंड के लिए, पापुआ न्यू गिनी में दिखा दिया कैजोवेरी को, ठीक। तो इस तरीके से भी आप दिमाग में पिक्चर बना करके इनका नाम फिट कर लें। चलिए इसके बाद एक और स्पेशल एनिमल्स यहाँ मिलते हैं, वो है एंट ईटर। वो क्या है? एंट ईटर। इनको हिंदी में चींटी खोर बोलते हैं, जैसे हरामखोर होता है, है ना, ऐसे चींटी खोर, ठीक। तो भाई चींटी खोर क्योंकि ये चींटी खाते हैं इसलिए, एंट ईटर क्योंकि एंट ईट करते हैं। ये आप देख सकते हैं एंट ईटर को, है ना, इसकी ये जीभ देख रहे हैं आप कैसे बाहर निकली हुई है। अब चींटी ही खाते हैं ये, है ना, अपने को डरने की ज़रूरत नहीं है इससे। अगर कहीं दिख जाए तो हमें डरने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, ये वही है, ये चींटी खोरी है, ठीक है, चींटियाँ ढूंढ रहा होगा, चींटी खोर है, ठीक। तो ये भी यहाँ मिलता है। इसके अलावा सबसे स्पेशल जो बर्ड है वो है हमिंग बर्ड, है ना। हमिंग बर्ड ये एक ऐसी बर्ड है जो स्टेटिक हेलीकॉप्टर की तरह उड़ सकती है, आगे भी उड़ सकती है, पीछे भी उड़ सकती है। खास बात हो गई बड़ी, है ना, ऐसी तो कोई बर्ड ही नहीं जो पीछे भी उड़ सके, और ऐसी भी कोई बर्ड नहीं जो स्टेटिक हो जाए, क्योंकि अगर वो उड़ेंगे तो भाई उनको तो आगे पीछे जाना ही पड़ेगा।
तो हेलीकॉप्टर जैसा स्टेटिक केवल यही वाली बर्ड हो सकती है। हमिंग साउंड क्रिएट होता है, इसलिए इसको हमिंग बर्ड बोलते हैं। और इनकी जो मसल्स होती हैं उसमें नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया बहुत ज़्यादा होती हैं, है ना। इनकी जो मसल्स होती हैं उसमें नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया इतनी ज़्यादा होती है कि कितनी छोटी है ये, तो नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया इतनी ज़्यादा है कि इतना ज़्यादा उससे एनर्जी जनरेट होता है कि ये जो बर्ड हैं आराम से इनके जो ये पंख हैं, ये पंख को बहुत तेज़ी से फड़फड़ा सकती है। और पंख का जो इनका मूवमेंट होता है ना, फेदर्स का मूवमेंट इतना फास्ट होता है कि अगर मतलब सिंपल से किसी कैमरे से देखें तो उसमें भी मतलब दिखाई नहीं देगा, है ना। काफ़ी स्लो मोशन करना पड़ेगा तब जा कर के दिखाई देगा उसका मूवमेंट, इतना फास्ट होता है, ठीक। फिर इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एनिमल है जो यहाँ मिलता है वो है प्यूमा, है ना। प्यूमा ब्रांड भी जो है वो इसी एनिमल के ऊपर है, की पिक्चर, इसी एनिमल की पिक्चर ली गई है उसमें। ये लॉयन फैमिली का है और देखिए ये रहा प्यूमा, ठीक। प्यूमा को देख सकते हैं, ये है अपना प्यूमा। प्यूमा यहाँ भी ये देखिए दौड़ता हुआ प्यूमा, ठीक, उदास बैठा प्यूमा, प्यूमा। अब इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एनिमल का नाम जो आपको याद रखना है वो है लामा, ठीक। लामा, लामा के अलावा ये कैमल फैमिली है, ठीक है, ये कैमल फैमिली है और मिलता कहाँ है? एंडीज़ के स्लोप्स में, ठीक है। यानी अगर आपको एंडीज़ माउंटेन को घूमना है तो वहाँ पे आपका, आप किसकी सवारी करेंगे? लामा की सवारी करेंगे, ठीक है। और इसके अलावा इसी की वैरायटी है अल्पाका और गुआनाको। तीन नाम आपको याद रखने हैं, llama, alpaca, guanaco. Llama, alpaca, guanaco. अब इनका देखिए ये, ये किस तरीके से दिखाई देते हैं, ये देखिए काफ़ी मतलब स्टाइलिश है ये। ये अपना लामा देखिए, ये रहा लामा, ठीक है भाई, ये लामा है और ये अल्पाका है, ठीक है। आप दोनों में डिफरेंस देख सकते हैं। और इस पिक्चर में देखिए यहाँ भी अब कैमल की बात चल रही तो सारे कैमल ही देख लेते हैं। जैसे एक बैक्टीरिया का कैम जो कैमल होता है वो इस टाइप से होता है उसमें, है ना, बीच में आप बैठ जाओ आराम से, ये। और ये वाइल्ड बैक्टीरियन कैमल कुछ इस, इस टाइप से रहेगा, है ना। थोड़ा सा इसका ये जो बॉडी पार्ट है थोड़ा इसका हल्का है। फिर ड्रोमडेरी ये भी एक कैमल का टाइप है। अब हम लामा की बात कर रहे थे भाई, लामा ये रहा, तो आप हाइट देख लीजिए लामा का और इसका, है ना। अच्छा, अल्पाका के की भी हमने बात की, तो ये अल्पाका थोड़ा भेड़ जैसा लग रहा है। गुआनाको की ये थोड़ा सा डियर लाइक जैसा लग रहा है ना। ये, ये देखें अगर, ये गोट जैसा लगता है देखने में, है ना, और ये, ये शीप जैसा लग रहा है, और ये जो है डियर जैसा लग रहा है। और विकुना भी एक इन्हीं का कैमल का ही एक टाइप। तो ये हो गया भाई, ठीक। अब बात करते हैं कुछ दूसरे एनिमल्स की। फिश, फिशिंग जो है, टिटिकाका लेक में फिशिंग की जाती है। और इसके अलावा जो वेस्टर्न कोस्ट है उसके, उसमें शॉल्स ऑफ फिश भी मिलता है, मतलब फिश का पूरा ग्रुप जो होता है उसको बोलते हैं शॉल्स, ठीक है। और ख़ास बात <clears throat> ख़ास बात क्या है कि जो पेरू का कोस्ट है ना, पेरू का जो कोस्टल एरिया है उसमें जो फिशिंग होती है तो इसमें इसकी जो रैंकिंग लगती है सेवन्थ लगती है वर्ल्ड में, है ना। कोस्टल की हम बात कर रहे हैं, है ना, कोस्टल फिशिंग की बात कर रहे हैं, तो उसमें सेवन्थ नंबर इसका लगता है। और इस पेरू के कोस्ट में जो फिशिंग होती है, अगर सदर्न हेमिस्फीयर में बात करें तो सदर्न हेमिस्फीयर में कोई भी ऐसा कोस्टल रीजन नहीं है जहाँ पे इतनी फिशिंग होती हो। तो ये लार्जेस्ट नंबर ऑफ फिशेस यहाँ पे, यहाँ से पकड़ी जाती हैं। अब फिश में एक, एक खास फिश आपको याद रखनी है, एंकोवाई। एंकोवाई फिश ये देखिए, ये है भाई एंकोवाई फिश, ये ठीक, ये है, और इस तरीके से वही है एंकोवाई, ठीक। तो अब आपको एक इसका आइडिया लग गया कि अच्छा किस फिश की बात चल रही है। फिर इसके बाद एक और ख़ास बात आपको ध्यान रखनी, ये देखिए अपना इक्वाडोर है, ये तो रहा पे, पेरू, है ना, जहाँ पे कोस्टल रीजन पे फिशिंग की बात चल रही थी, और ये इसके ऊपर क्या है, इक्वाडोर। इक्वाडोर का एक आइलैंड है गैलापागोस आइलैंड, और गैलापागोस आइलैंड जो है ये फेमस है रिडले, ओलिव रिडले टर्टल्स के लिए। ये देखिए ओलिव रिडले टर्टल्स के लिए, तो ये अपना टर्टल हो गया। तो ये इसका कहना चाहिए नेचुरल फर्टिलिटी सेंटर है, ये जो टर्टल है इसका नेचुरल फर्टिलिटी सेंटर हो गया। तो ये याद रखना है आपको।
अब देखिए इंटरेस्टिंग बात क्या है कि साउथ अमेरिका जो है, साउथ अमेरिका जो है यहाँ का केवल टेन परसेंट एरिया ही लैंड का ऐसा है टोटल का जिसमें कि एग्रीकल्चर की जा सकती है। काफ़ी कम हो गया ये तो, है ना। और इसमें भी देखा जाए तो जो ज़्यादातर लैंड है वो कहाँ से बिलोंग करती है? अर्जेंटीना से और उरुग्वे से। ये जो टेन परसेंट टोटल पूरे कॉन्टिनेंट की जो बात कर रहे हैं साउथ अमेरिका की, उसमें दो कंट्री हैं जहाँ इसका ज़्यादातर परसेंटेज आता है। और कल्टीवेशन किसका किसका होता है? तो भाई मेज़ का होता है और वीट का होता है। ये एक मेनली इनका कल्टीवेशन चलता है। कॉफ़ी की अगर बात करें तो ब्राज़ील, कोलंबिया, इक्वाडोर ये लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं वर्ल्ड में। और कॉफ़ी के लिए एक ख़ास तरह की सॉइल है terra rossa. Terra rossa soil red soil की कैटेगरी में आती है, ये यहाँ मिलती है जो कि कॉफ़ी के कल्टीवेशन के लिए काफ़ी सुटेबल होती है। कॉफ़ी के बड़े-बड़े फार्म्स होते हैं जिनको फजेंडा बोला जाता है। ये देखिए, ये फजेंडा है ये, ठीक। तो यहाँ पे कॉफ़ी का कल्टीवेशन किया जाता है। फिर जो पेम्पास रीजन है, हमने आपको बता रखा है पेम्पास रीजन। पेम्पास रीजन में ये एक स्पेशल टाइप की ग्रास होती है जिसको बोलते हैं अल्फा अल्फा। क्या नाम है इसका? अल्फा अल्फा। और ये जो है ये बहुत न्यूट्रिशियस होती है किन के लिए? एनिमल्स के लिए। तो जो जानवर इसको, जो कैटल्स इसको खाते हैं उनकी ग्रोथ बहुत फास्ट हो जाती है, ठीक। तो इस तरह से ये जो रीज़न है यानी पेम्पास वाला रीज़न, ये और ये फेमस है किसके लिए? रियरिंग ऑफ एनिमल्स के लिए, ठीक, पशुपालन के लिए ये प्रसिद्ध। फिर बात करें अटाकामा का जो रीज़न है, जो डेजर्ट वाला एरिया है, यहाँ अच्छी बात क्या है, कहते हैं ना कि भाई इंसान, भगवान ने कुछ भी फालतू का नहीं बनाया है। तो यार अटाकामा रीजन में अगर बारिश नहीं करा रहे हैं तो देखिए वो इसके लिए कैसे फेवर में चला गया कि यार वहाँ डिपॉजिट है किसके, नाइट्रेट के। अगर बारिश हो जाती तो फिर ये हमारे लिए थोड़ा उस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता जो हम, जहाँ से हम इसको यूटिलाइज ठीक से नहीं कर पाते। तो वहाँ रेनफॉल नहीं होता है, ये अच्छा ही हुआ है ना, उस एरिया के लिए ये गुड डिसीजन था गॉड का। फिर बात करें चिले की, तो चिले जो है, अब क्योंकि ये अटाकामा रीजन कहाँ, चिले वाले एरिया में है, तो चिले में जो है ये लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है नाइट्रेट का वर्ल्ड में, ठीक है भाई। और नाइट्रेट का यूज़ होता कहाँ है? फर्टिलाइज़र में होता है। इसके अलावा मिनरल ऑयल की अगर बात करें तो वो कंट्रीज़ जो कैरेबियन कोस्ट के आसपास की हैं, जैसे वेनेजुएला हो गया, जैसे ट्रिनिडाड हो गया, ट्रिनिडाड टोबैगो हो गया, सॉरी, तो ट्रिनिडाड टोबैगो आइलैंड जो है, इन जगहों पे मिनरल ऑयल एक्सट्रैक्ट किया जाता है। फिर इसके बाद वेनेजुएला का जो माराकाइबो लेक है, यहाँ से भी मिनरल ऑयल मिलता है। ये भाई नाम याद रखना इंपॉर्टेंट है, माराकाइबो, ठीक। टारकोल जो है, टारकोल कोल से बनता है और ये ट्रिनिडाड से, ये, ये अफ्रीका हो गया और इसके ऊपर यहाँ इसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पास ट्रिनिडाड, ट्रिनिडाड से ये मिलता है। फिर इसके बाद इंपॉर्टेंट है चुकीका माता। चुकीका माता प्लेट्यू है और ये चिले का फेमस सेंटर है किसके प्रोडक्शन के लिए? कॉपर के प्रोडक्शन के लिए। चुकीका माता कॉपर, ठीक। इसको copper capital of the world भी बोला जाता है। फिर इसके बाद टिन के प्रोडक्शन की बात करें तो भाई बोलीविया है उसमें नंबर वन इस कॉन्टिनेंट में, बाकी वर्ल्ड में देखें तो ये फोर्थ नंबर पे आएगा। अब एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है यहाँ पे, एक है गुआनो आइलैंड। ये जो गुआनो आइलैंड है ये पेरू के कोस्ट में आता है। तो भाई पेरू के तट में ये आइलैंड मिलता है और ये खास बात क्या है कि यहाँ पे एक स्पेशल टाइप के बर्ड्स हैं, इनको बोलते हैं गुआनो बर्ड्स। और ये जो है जिस आइलैंड में है ये एक रेनलेस डेजर्ट आइलैंड है। इस आइलैंड को ये बिल्कुल अपने वॉशरूम की तरह यूज़ करते हैं। ये यहाँ पे आते हैं टॉयलेट करने के लिए और इनकी जो ड्रॉपिंग्स होती हैं ये शुगर केन और कॉटन के लिए, शुगर केन और कॉटन के लिए बहुत ही अच्छा न्यूट्रिशियस मैन्योर का काम करता है, ठीक। तो ये आपको याद रखना कि बेस्ट नेचुरल फर्टिलाइज़र जो है, मैन्योर जो है, ये कहाँ मिलता है? गुआनो आइलैंड में मिलता है, ठीक है। और ये किसमें, किसके कोस्टल रीजन में आता है? पेरू के। फिर इसके बाद सूरीनाम और गोयाना जो है ये बॉक्साइट के, एल्यूमिनियम के बिगेस्ट प्रोड्यूसर हैं। अब देखिए, अब हम कुछ रेसेस की बात करेंगे और उनका मिक्स, उनके कॉम्बिनेशन से न्यू रेसेस कौन सी बनी ये देख लेते हैं। तो देखिए भाई, अगर, अगर इंडियन, अगर इंडियन को किसी यूरोपियन से, यानी साउथ अमेरिका में रहने वाले किसी इंडियन का अगर किसी यूरोपियन के साथ कॉम्बिनेशन हुआ तो इससे जो न्यू रेस बनती है उसको क्या बोलते हैं? मेस्टिजो। इंडियन का यूरोपियन के साथ कॉम्बिनेशन हुआ। फिर अगर मैस्टीजो का इंडियन के साथ कॉम्बिनेशन हुआ, अगर इंडियन के साथ कॉम्बिनेशन हुआ तो ये जो बनेगा इसको बोलेंगे चोलो, ठीक है, ये हो गया। अगर यूरोपियन का किसी ब्लैक के साथ कॉम्बिनेशन होता है, किसी ब्लैक के साथ, अफ्रीकन के साथ, तो क्या बन जाएगा? मुलाटो, मुलाटो, ठीक है भाई। अगर किसी ब्लैक का इंडियन के साथ कॉम्बिनेशन हुआ तो क्या बन जाएगा? ब्लैक का अगर इंडियन के साथ हुआ तो बन जाएगा जैम्बो, ठीक है। फिर से एक बार देखें, इंडियन का कॉम्बिनेशन अगर यूरोपियन के साथ हुआ तो क्या बन रहा है? मुलाटो। अगर यूरोपियन का किसी ब्लैक के साथ कॉम्बिनेशन हो रहा है तो क्या बन रहा है? तब बन रहा है मुलाटो। वहाँ मैस्टीजो बना, यहाँ मुलाटो बना। अगर ब्लैक का इंडियन के साथ कॉम्बिनेशन हो तो क्या बनेगा? जैम्बो, ठीक। इन लोगों को जैम्बो कहा जाएगा, ठीक है। और अगर किसी मैस्टीजो का, अगर किसी मैस्टीजो का इंडियन के साथ, मैस्टीजो का इंडियन के साथ कॉम्बिनेशन होता है तो जो बनेगा उसको हमने क्या बोला? उसको बोला चोलो, ठीक है। तो भाई <clears throat> इन सब में जो मैस्टीजो हैं वो नंबर में सबसे ज़्यादा है। इन तीनों में तीन हमने देखे, एक ये देखा हमने, एक ये देखा हमने और एक ये देखा हमने, तीन देखे। तो इन तीनों में सबसे ज़्यादा नंबर किसका है? इस वाले का है, ठीक। एक और बात ध्यान रखनी है, एक गौचोज ट्राइब है, ये एक मिक्स्ड रेस है, किसका? यूरोपियन और अमेरिकन इंडियन, लेकिन कौन से वाले? जो शीप फार्म में काम करते हैं, ठीक। यहाँ भी देख सकते हैं आप, ये यूरोपियन हो गया और ये इंडियन हो गया, तो क्या बना? मैस्टीजो, ठीक है भाई। ये देखिए मैस्टीजो, ये देखिए ये ब्लैक और यूरोपियन, तो क्या बन गया? मुलाटो। ये इंडियन, रेड इंडियन जो वहाँ के नेटिव हैं, और ये नीग्रो, तो क्या बन गया? जैम्बो, ठीक है भाई। तो ये तीन बच्चे अगर स्कूल में पढ़ते हैं, है ना, तो इनके अगर मम्मी पा, पापा की बात पूछी जाएगी तो ये कुछ इस तरीके से बताएंगे, ठीक। चलिए भाई अब बात करते हैं वो एरियाज़ की बात करते हैं जहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा है, है ना। तो वेस्टर्न कोस्ट का जो चिली वाला एरिया था, वहाँ जहाँ मेडिटेरेनियन क्लाइमेट था, अच्छा क्लाइमेट था ये, है ना, तो ये एक ये रीज़न है जहाँ काफ़ी लोग बसे हुए हैं। इसके अलावा अर्जेंटीना का जो प्लेन रीजन है, है ना, जो मैदानी इलाका है अर्जेंटीना का, वहाँ, और इसके अलावा जो ब्राज़ील का ईस्टर्न कोस्ट है, लगभग लगभग ब्राज़ील के सारे इंपॉर्टेंट जो सिटीज़ हैं वो कहाँ मिलते हैं, ये जैसे हो गया, तो इस एरिया में, ब्राज़ील के इस एरिया में यहाँ पॉपुलेशन डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा, तो यहाँ हो गया। और इसके अलावा ये अर्जेंटीना वाला पार्ट हो गया और मेडिटेरेनियन क्लाइमेट वाला यहाँ, ये तीन एरिया है जहाँ पॉपुलेशन डेंसिटी क्या है, ज़्यादा है। इसके अलावा अब कम कहाँ है, तो ऑब्वियसली भाई वहाँ कम होगी जहाँ क्लाइमेट अच्छा नहीं होगा, जहाँ का जो जोग्राफिकल जो एरिया है वो रहने लायक नहीं होगा। तो देखिए जो अमेजन बेसिन वाला जगह है जहाँ हम एनाकोंडा मूवी में देखते हैं जिस पार्ट को, तो भाई जो बिल्कुल डेंस फॉरेस्ट कवर्ड जो पार्ट है, एक तो वहाँ पॉपुलेशन डेंसिटी क्या है, बहुत कम है। फिर इसके अलावा जो लानोस है, ग्रान चाको का जो बिल्कुल दलदली इलाका हो गया, गुयाना हो गया, है ना, तो इन पार्ट में भी पॉपुलेशन डेंसिटी कम है। फिर इसके अलावा डेजर्ट वाला पार्ट में ऑब्वियसली कम ही होगी, अटाकामा हो गया और पैटागोनिया हो गया। तो ये वाला जो पार्ट है इसको, ये हमारा पैटागोनिया हो गया और अटाकामा जो है इस टाइप से। अब इसके बाद अगर रेलवेज़ और रोडवेज़ की बात करें तो ये अर्जेंटीना के अर्जेंटीना के नॉर्दर्न पार्ट में डेवलप हुआ है और ब्राज़ील के ईस्टर्न पार्ट में, मतलब ऑब्वियसली जहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा है वहीं पे रोडवेज़ का और रेलवेज़ का भी डेवलपमेंट होगा। और चिले में क्या है कि माइनिंग एक्टिविटीज़ की वजह से, क्योंकि वहाँ नाइट्रेट का माइनिंग होता है ना, तो वहाँ भी रेल रूट का थोड़ा डेवलपमेंट हुआ है हाई एल्टीट्यूड में, ठीक। अच्छा भाई, ट्रांस इंडियन रेलवे की बात करें, यानी एंडीज जो माउंटेन है उसके आर पार जाने के लिए ट्रांस इंडियन रेलवे की बात करें तो ये कॉन्टिनेंट में कनेक्ट करने के लिए पैसिफिक कोस्ट से अटलांटिक कोस्ट तक के लिए बना है। ये देखिए, ये अटलांटिक ओशियन है और इधर पैसिफिक ओशियन है और यहाँ बीच में ये एंडीज माउंटेन हो गया। तो अगर किसी को इस एंडीज माउंटेन को पार करना है तो जा सकता है वो वो सैंटियागो से सैंटियागो से कहाँ जा सकता है, ब्यूनोस आयर्स जा सकता है, स्टैंसिया भी जा सकता है। तो भाई ये जो है यहाँ हालांकि हमने <clears throat> ये प्लेन दिखा रखा है, लेकिन ये इसके रेलवेज़ का भी डेवलपमेंट हुआ है। तो ये कहाँ से कहाँ के लिए मिल जाएगा, वेलाप्रेसियो से जो कि पैसिफिक कोस्ट के पास है वहाँ से हम ब्यूनोस आयर्स के लिए मिल जाएगा। अटलांटिक कोस्ट के पास अगर हमें जाना है तो क्या मिल जाएगा हमको, रेलवेज़ के थ्रू हम जा सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे ट्रांस कॉन्टिनेंटल रोड्स बनी है जो चिले से लेकर के अर्जेंटीना तक जाती हैं और ये वाली जो रोड्स हैं ये वर्ल्ड के मोस्ट ब्यूटीफुल रोड्स में से आती हैं। तो ट्रांस कॉन्टिनेंटल का मतलब हो गया कि एक कॉन्टिनेंट में दो तीन कंट्रीज़ को कनेक्ट करने वाला जो रोड लाइन होगा उसको बोलेंगे ट्रांस कॉन्टिनेंटल रोड। फिर इसके बाद <clears throat> इक्वाडोर में इक्वाडोर में एक रिवर है, इसका नाम है नापो रिवर। इक्वाडोर में एक रिवर है जिसका नाम है नापो रिवर और ये ट्रिब्यूटरी है, ये ट्रिब्यूटरी है अमेजन रिवर की, ठीक। और नापो की एक ट्रिब्यूटरी है कोका। तो तीन रिवर हो गई, एक हमने बोला कोका, कोका किसकी ट्रिब्यूटरी हुई? नापो की। और नापो किसकी ट्रिब्यूटरी हुई? अमेजन की। तो भाई ये जो कोका रिवर है इसमें एक प्रोजेक्ट बनाया गया है, Coca Coda Sinclair hydro electric facility. तो ये इक्वाडोर का लार्जेस्ट एनर्जी प्रोजेक्ट है, इक्वाडोर का लार्जेस्ट एनर्जी क्या है? प्रोजेक्ट है। तो ये ध्यान रखना है, कोका कोडा, कोका कोला नहीं, कोका कोडा, ठीक। चलिए अब बात करते हैं, हम दो कंट्री के बारे में अलग से बात करेंगे, एक ब्राज़ील और एक अर्जेंटीना, ठीक, ब्राज़ील और अर्जेंटीना। तो हम बात स्टार्ट करते हैं कि जो ब्राज़ील का नाम है, ब्राज़ील का जो नाम है वहाँ एक एंजियोस्पर्म प्लांट मिलता है जिसका हाइट लगभग 10 से 15 मीटर तक होता है। तो ये जो एंजियोस्पर्म प्लांट है इसका नाम है ब्राज़ीलिया, ब्राज़ीलिया। तो इसी के नाम पे, क्योंकि इसका जो स्टेम होता है वो कैसा होता है, उसको अगर कट कर करें तो उसका, उसके अंदर का, जैसे मान लीजिए ये, ये पेड़ है, ठीक है, तो ये इसका क्या हो गया, स्टेम वाला पार्ट, इसको हमने कट कर दिया है ना। तो भाई अंदर का जो पार्ट है ये किस कलर का दिखाई देता है, ये रेड कलर का दिखाई देता है, तो इसीलिए रेड कलर का दिखाई देता है। तो इससे जो है तो इसका जो यूज़ है वो रेड डाई बनाने के लिए भी होता है, ठीक। कहीं कहीं इसको रेड वुड लिखा रहता है कि रेड वुड है ये, तो रेड वुड कैटेगरी में तो नहीं आता, ये एंजियोस्पर्म है, है ना। तो इसका जो हार्डवुड होता है, इस पार्ट को हम क्या बोल रहे हैं, सेंटर वाले पार्ट को स्टेम के हार्डवुड बोल रहे हैं। तो इसका जो हार्डवुड होता है ये काफ़ी शाइनिंग होता है और इसका यूज़ कहाँ होता है, रेड डाई में तो जैसे बता ही दिया, रेड डाई के अलावा भी जो वॉयलिन होती है ना, जो वॉयलिन होती है, जैसे मान लीजिए कि ये वॉयलिन हमने बना दिया इस तरीके से, ये बना दिया, तो भाई इसमें अब ये वहाँ पे एक स्ट्रिंग लगी रहती है, तो ये वॉयलिन जिस लकड़ी के बनेगी वो कौन सी होती है, वो यही वाली होती है, ठीक।
वो यही वाली होती है। तो यानी कि जो इंस्ट्रूमेंट है, इंस्ट्रूमेंट उनका जो बोझ बनाना है, धनुष जैसा हो गया ना ये, ये इसमें नहीं, इस काम के लिए नहीं हम यूज़ करते, लेकिन बता रहे हैं कि ये जो लकड़ी है ये स्ट्रिंग है, है ना, और स्ट्रिंग को हम चलाएंगे तो इसी से म्यूजिक क्रिएट होगा। तो ये किससे बनता है? ये बनता है ब्राज़ीलिया जो प्लांट है उससे। अच्छा भाई, और ब्राज़ील के बारे में ख़ास बात ये कि ये फिफ्थ लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड में, ध्यान रहना चाहिए आपको। और ख़ास बात क्या है, केवल चिले वो कंट्री है और इक्वाडोर, ये दो ही कंट्री हैं जो जिनका बॉर्डर टच नहीं होता है किससे, ब्राज़ील से। बाकी इन दोनों के अलावा ग्यारह कंट्रीज़ ऐसी हैं, है ना, जिनका कि बॉर्डर टच हो जाता है किससे, ब्राज़ील से। तो इनको हमने, आप जो फर्स्ट डे जो मैप हमने बनाया था उसमें आप इसको देखिएगा कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं। चलिए फिर इसके बाद और आगे की बात करें तो भाई जो ईस्टर्न पार्ट है ब्राज़ील का, उसका स्लोप बहुत तीव्र है, बहुत तेज स्लोप, स्टीप स्लोप है, ठीक है, किसका, ईस्टर्न पार्ट का। और ये जो पार्ट जहाँ स्टीप स्लोप हम बता रहे हैं, इस पार्ट में मिलता क्या है, मेनली लावा सॉइल मिलता है। और ये किसके लिए यूज़फुल है, कॉफ़ी प्लांटेशन के लिए, ठीक। इसके अलावा जो नॉर्थ वेस्ट वाला पार्ट है, ये तो कि, किसकी बात हो गई, ईस्टर्न पार्ट पार्ट, पार्ट की हो गई। जैसे ये <clears throat> ये ये हमारा ब्राज़ील हो गया मान लीजिए। तो अभी हमने किसकी बात की, अभी हमने ईस्टर्न पार्ट की बात की, ठीक, ये ईस्टर्न पार्ट हो गया। अब अगर नॉर्थ वेस्ट पार्ट की बात करें, यानी इधर वाले पार्ट की बात, ये नॉर्थ वेस्ट वाला पार्ट हो गया। तो भाई यहाँ क्या है, यहाँ ये प्लेन की फॉर्म में है, ये कैसा है, प्लेन है। तो भाई ये प्लेन बना कैसे है, तो ये जो अमेजन की ट्रिब्यूटरीज हैं उनसे जो एलुवियल सॉइल आया है, उससे जो एलुवियल सॉइल आया है उससे एक स्वैम्पी रीजन बन गया है, डेंस फॉरेस्ट वाला, और इसीलिए ये एग्रीकल्चरल प्रोसेस के लिए यूज़फुल नहीं है, लेकिन वो प्लेन एरिया है, ठीक। क्लाइमेट की अगर बात करें तो ब्राज़ील का जो क्लाइमेट है मेनली हॉट है और ह्यूमिडिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। और जो साउथ वाला जो पार्ट है वो वहाँ थोड़ा सा कम हीट है और रेनफॉल वहाँ होता है समर में, ये खास बात है। रेनफॉल कब होगा, समर में होगा। और यहाँ का जो क्लाइमेट है इसको क्या बोलते हैं, सवाना क्लाइमेट। हमने देखा था जो सेकेंड लेक्चर हमने लिया है उसमें सवाना क्लाइमेट की हमने बात की थी।
बहुत यहाँ पे हल्की लकड़ी मिलती है, इसका नाम क्या है? वालसा। और इसका यूज़ होता है क्योंकि हल्की है तो जो लाइफ सेविंग बोट्स होती हैं उसको बनाने में यूज़ होता है, कॉर्क बनाने में भी इसका यूज़ किया जाता है। बाकी यहाँ कुनैन भी मिलता है जो कि सिनकोना प्लांट का जो बार्क होता है उससे बनाते हैं। इसकी भी बात हमने की है कि इसका यूज़ किसमें होता है, मलेरिया को क्योर करने में कुनैन का। और एक कार्नोबा ट्री आपको याद रखना है, कार्नोबा कार्नोबा कार्नोबा। इसका यूज़ कहाँ होता है? इससे वैक्स एक्सट्रैक्ट करते हैं। और अब इतना सब कुछ होते हुए भी, मतलब ब्राज़ील बोलते ही दिमाग में जंगल आता है, लेकिन इतना सब कुछ होते हुए रबर ट्री का नेटिव प्लेस भी है ब्राज़ील, लेकिन फिर भी जिस तरीके से यूटिलाइज, जिस तरीके से प्रोडक्शन होना चाहिए वहाँ प्रोडक्शन हो नहीं पाता है, ठीक है। तो ये खास बात होती है जो ट्रॉपिकल एरिया होते हैं, ट्रॉपिकल जो फॉरेस्ट होते हैं वो होते तो बहुत डेंस हैं, लेकिन उनका यूटिलाइजेशन नहीं किया जा सकता। क्या, क्यों, क्या, क्यों नहीं किया जा सकता? रीज़न ये कि यार वहाँ ट्रीज़ की डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, ज़्यादा डेंसिटी होने की वजह से वहाँ पहुँचना मुश्किल होता है, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि आप अकेले जाओगे और वहाँ काट काट के ले आओगे, भाई बड़ी बड़ी मशीन्स ले जानी होंगी ना, वो जा नहीं पाएंगी, उनको दिक्कत होगी। फिर स्वैम्पी लैंड होता है, दलदली इलाका होता है, क्लाइमेट वहाँ का अनहेल्दी रहता है, पता चला एनाकोंडा ही आ गया कहीं, है ना, मच्छर वच्छर काट रहे, तो अनहेल्दी क्लाइमेट होता है। और जैसा कि हमने बताया कि ट्रांसपोर्टेशन का प्रॉब्लम है ही, इस वजह से जो ब्राज़ील के फॉरेस्ट रिसोर्सेज हैं उसका वो सुटेबल तरीके से एक्सप्लॉइटेशन नहीं कर पाया है, है ना। एक्सप्लॉइटेशन जो यहाँ वर्ड हम यूज़ कर रहे हैं, मतलब उसका यूटिलाइजेशन नहीं कर पाया वो। फिर भाई ब्राज़ील जो है शुगर केन के मामले में, शुगर केन के मामले में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, और कोकोआ के मामले में, कोकोआ के मामले में थर्ड नंबर पे आता है। कोकोआ के मामले में रैंकिंग घाना और नाइजीरिया की है, अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं घाना और नाइजीरिया, इनकी रैंकिंग रखती है। इसके अलावा जो ब्राज़ील है ये कॉफ़ी का तो बिगेस्ट एक्सपोर्टर है ही, है ना। लेकिन ख़ास बात क्या है कि कॉफ़ी को यहाँ इंट्रोड्यूस किसने किया है? यूरोपियंस ने किया है। पोर्टुगीज पोर्चुगीज़ लेके आए थे लगभग 1200 एडी में यहाँ क्या कॉफ़ी। फजेंडा का हमने ऊपर आपको पिक्चर दिखाया ही था। अच्छा, कॉफ़ी के बाद यहाँ का जो कहना चाहिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो क्रॉप है वो है कॉटन। वो क्या है? कॉटन। तो ये जो लीडिंग जो प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ हैं उसमें इसका नाम है ब्राज़ील का।
तो हम बात कर रहे थे ब्राज़ील के मिनरल डिपॉजिट की। तो ब्राज़ील का जो मेनली मिनरल डिपॉजिट मिलता है वो मिलता है एक स्टेट में जिसका नाम है मिनास गेरास रीजन। मिनास गिनास जो स्टेट है, ये देखिए इस रेड पार्ट से हमने इसको दिखा रखा है, ठीक। इस स्टेट का नाम है मिनास गिरास स्टेट, जैसे अपने यहाँ यूपी बिहार। अब वहाँ वहाँ पे एक सेंटर है, एक सिटी है जिसका नाम है इताबिरा सिटी, इताबिरा सिटी। तो भाई ये जो इताबिरा सिटी है ये फेमस है किसके लिए? आयरन माइनिंग के लिए, आयरन माइनिंग के लिए, ठीक। और जो ब्राज़ील है, ब्राज़ील जो है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मैग्नीज़ के मामले में साउथ अमेरिका में। और मैग्नीज़ के लिए जो जगह है वो है अमापा माइन। अमापा स्टेट का नाम है, अमापा स्टेट का नाम है ये अमापा स्टेट, और यहाँ है अमापा माइन। तो ये देखिए ये रहा अमापा स्टेट। तो हमने दो स्टेट की बात की, आयरन के लिए है फेमस मिनास गिरास और मैग्नीज के लिए है फेमस अमापा। और अमापा की जो माइंस हैं ये वर्ल्ड की one of the largest mine है, किसकी? मैग्नीज की। अब बात करते हैं एक और प्रोजेक्ट के बारे में। तो देखिए ऐसा है, पराना रिवर के बारे में मैंने बता रखा है। पराना जो रिवर है ये ब्राज़ील और पराग्वे के बॉर्डर में मिलती है, फ्लो होती है। और वहाँ एक डैम बना है, इताइपू डैम। कौन सा डैम है? इताइपू डैम। और भाई ये जो डैम है, पहले इसकी लोकेशन देख लें। तो देखिए हम बात कर रहे हैं, ये अपना साउथ अमेरिका हो गया, ये साउथ अमेरिका। अब साउथ अमेरिका में ये अपना ब्राज़ील हो गया, ये ब्राज़ील हो गया, और ये क्या है? पराग्वे है। तो भाई इन्हीं दोनों के बॉर्डर के बीच में यहाँ की बात चल रही है, यहाँ है अपना इताइपू डैम। तो ये देखिए ये रहा पराग्वे, ये रहा ब्राज़ील, और यहाँ नीचे अर्जेंटीना, ठीक। और ये रिवर जा रही है और यहाँ डैम बना हुआ है इताइपू डैम, ठीक है भाई। तो ये जो डैम है इसके बारे में, इसके बारे में कहा जाता है कि भाई अब तक दुनिया में जितने भी प्रोजेक्ट बने हैं उनमें से ये one of the most expensive जो है प्रोजेक्ट रहा है। कहते हैं यहाँ जो आयरन और स्टील का यूज़ हुआ है वो इतना हुआ है कि जितने में 380 एफिल टावर्स बन जाएं।
इसकी लेंथ की बात करें तो लगभग सात किलोमीटर की इसकी लेंथ है डैम की, काफ़ी पार्ट्स में है ये। और इसकी हाइट की बात करें तो 196 मीटर इसकी हाइट है, यानी कि ये 65 स्टोरी बिल्डिंग के बराबर की हाइट बनेगी। तो एक तो ये आपको याद रखना इटाइपू डैम, ठीक है। इटाइपू के अलावा दूसरा डैम देखिए, अभी हमने किस रिवर की बात की थी, पराना, पराना इधर रिवर थी। अब दूसरी रिवर देखिए जिंगू। आप देख रहे हैं ये पूरा जो नेटवर्क आपको दिख रहा है ये अमेजन रिवर सिस्टम है। ये देखिए अमेजन रिवर ये रही अपनी। तो भाई अमेजन रिवर सिस्टम में काफ़ी सारी रिवर्स हमने पहले भी बात की थी, है ना। उन रिवर्स के अलावा इसमें जैसे ये मदीरा है जो सबसे ये लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी हो गई, इसमें एक ट्रिब्यूटरी है ये देखिए जिंगू, दिख रहा है, ये रहा जिंगू, जिंगू, ठीक है भाई। तो यार ये जो जिंगू है, जिंगू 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 की हम बात कर रहे हैं, वहाँ एक डैम बना है बेलो मोंटे डैम। कौन सा डैम है? बेलो मोंटे डैम। और ये जो बेलो, ये जो जिंगू रिवर है जहाँ ये डैम बना है वो डैम कहाँ लोकेटेड है? तो पारा स्टेट में। देखिए तीन स्टेट का नाम हमें पता चल गया। एक स्टेट हमने ऊपर बताया था आपको आयरन ओर के प्रोडक्शन के लिए, कौन सा था? मिनास गिरास। एक स्टेट का नाम आपको ये पता चला। फिर दूसरा हमने अमापा स्टेट देखा, और अब हम कौन सा देख रहे हैं? पारा स्टेट देख रहे हैं, ठीक है भाई। तो पारा स्टेट जो है, पारा स्टेट वो स्टेट है जहाँ जिंगू रिवर पे एक डैम बना है जिसका नाम क्या है? बेलो मोंटे डैम, ठीक। और यह अंडर कंस्ट्रक्शन है और इन्वायरमेंटलिस्ट इसका क्या कर रहे हैं? विरोध कर रहे हैं। जनरली ऐसा होता है डैम का ये ड्रॉबैक थोड़ा होता है कि इन्वायरमेंट को थोड़ा सा हैम्पर करता है, तो उसका विरोध चल रहा है, ठीक है भाई। तो आपको एक ये रिवर का लोकेशन याद रखना है और स्टेट का नाम याद रखना है और डैम का नाम याद रखना है, ठीक है भाई। अच्छा, इसके बाद फिर आगे बात करें तो टेक्सटाइल और शुगर इंडस्ट्रीज़ भी यहाँ इंपॉर्टेंट है ब्राज़ील की, ब्राज़ील की अगर बात करें। अब देखिए, अब आपको एक और नाम याद रखना है, वोल्टा रेडोंडा, वोल्टा रेडोंडा, ठीक है। तो ये जो है वोल्टा रेडोंडा की लोकेशन दिखाई जाए आपको। यहाँ खास बात क्या है कि ये जगह वो है जहाँ ब्राज़ील का फर्स्ट स्टील प्लांट डेवलप हुआ। वोल्टा रेडोंडा वो जगह है जहाँ ब्राज़ील का फर्स्ट स्टील प्लांट डेवलप हुआ। और ये किस वैली में है? परेवा वैली में है। किस वैली में है? परेवा वैली में है। तो भाई इनको भी देख लेते हैं।
इनको भी देख लेते हैं। ये देखिए, पहले समझ लीजिए हम बात कहाँ की कर रहे हैं। ये अपना ब्राज़ील है, ये रहा ब्राज़ील, ठीक। तो भाई ब्राज़ील में हम इस पार्ट की बात कर रहे हैं, ये वाला पार्ट। ब्राज़ील का कौन सा पार्ट हो गया ये एक तरह से, आ, ये इस तरीके से अगर लोकेट करें तो ये ईस्ट हो गया और ये साउथ, साउथ ईस्ट कह सकते हैं ब्राज़ील का साउथ ईस्ट वाला पार्ट। तो भाई ब्राज़ील के साउथ ईस्ट वाले पार्ट में एक स्टेट है जिसका नाम है रियो डी जेनेरियो। स्टेट का नाम क्या है? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro में एक जगह है जिसका नाम है क्या? वोल्टा रेडोंडा, वोल्टा रेडोंडा, ठीक है भाई। अच्छा, इसी स्टेट से एसोसिएटेड कुछ और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उनको भी देख लेते हैं। तो देखिए, इस स्टेट में ये एक बीच भी है, रियो डी जेनेरियो स्टेट में एक बीच है जिसका नाम है कोपाकबाना बीच, कोपाकबाना बीच, ये रहा। इसको थोड़ा अलग कलर से दिखा देते हैं, ग्रीन कलर से। देखिए, ये हम इसकी बात कर रहे हैं, कोपाकबाना बीच, ठीक है भाई, ये हो गया। और अब आप ये देखिए, यहाँ पे ये वाटर बॉडी अंदर की तरफ आ गई है, लैंड के अंदर। तो यार इस वाटर बॉडी को क्या बोलते हैं? गुआना बारा बे, गुआना बारा बे। ये देखिए गुआना बारा, ये जो जगह आप देख रहे हैं ना अंदर वाली, इसी को बोलते हैं, ये वाली। थोड़ा दूसरा कलर ले लेते हैं, इसकी बात चल रही है, ये ये जो आप देख रहे हैं इसकी बात कर रहे हैं हम, ये। तो ये जगह कौन सी हो गई? ये हो गई गुआनाबारा बे। चलिए, तो आपको ये तो कुछ नाम याद रखने हैं। एक क्या, वोल्टा रिडोंडा, एक नाम ये याद आपको रखना है। दूसरा क्या याद रखना है? कोपाकाबाना बीच, कोपाकाबाना बीच याद रखना है। और ये इस किस स्टेट में ये, ये कोपाकाबाना बीच के अलावा एक गुआनाबारा बे है। ये तीनों कहाँ हैं? ये रियो डी जेनेरियो स्टेट में है। कहाँ है? Rio de Janeiro state. Rio de Janeiro state कहाँ है? तो आप यहाँ देखिए, ब्राज़ील के साउथ ईस्ट वाले पार्ट में यहाँ है, ठीक। तो ये तीन नाम आपको याद रखने हैं। इसको शॉर्ट हैंड में वी हो गया, सी हो गया, जी हो गया। जी से क्या हो गया? गुआनाबारा बे। सी से क्या हो गया? कोपा का कबाना बीच। और वी से क्या हो गया? Volta Redonda municipality, Volta Redonda municipality, ठीक। चलिए भाई, अब हम बात करते हैं कुछ इंडस्ट्रियल सेंटर्स की। अब हम बात करते हैं कुछ इंडस्ट्रियल सेंटर्स की। ध्यान से देखिए, ये अपना ब्राज़ील है, ये अपना ब्राज़ील हो गया, ठीक। अब हम ब्राज़ील के उसी हिस्से की बात करेंगे। किस हिस्से की बात करने वाले हैं? वही साउथ और ईस्ट। तो भाई साउथ ईस्ट में देखिए हम चार आपको लोकेशन दिखा रहे हैं। देखिए चार लोकेशन में एक है साओ पाउलो, एक लोकेशन का नाम क्या है? साओ पाउलो, ठीक है भाई। एक हो गया साओ पाउलो, ये है साओ पाउलो, ठीक। साओ पाउलो स्टेट है और यहाँ एक जगह है सैंटोस, यहाँ है एक पोर्ट है, इसका नाम क्या है? सैंटोस। तो ये हो गई नंबर वन सिटी है एक साओ पाउलो सिटी। दूसरा हो गया सैंटोस, ये नंबर टू हो गया। फिर तीसरा है Rio de Janeiro, Rio de Janeiro, ये नंबर थ्री हो गया। नंबर वन साओ पाउलो बोला हमने, उसके बाद सैंटोस बोला हमने, उसके बाद रियो डी जेनेरियो बोला हमने, और उसके बाद चौथा देखिए हम बोल रहे हैं बेलो, बेलो होरिजोन, होरिजोंटे, बेलो होरिजोंटे चौथा हो गया। तो भाई ये जो चार हैं, ये चार इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल सेंटर हैं, ये चार इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल सेंटर हैं कहाँ के? ब्राज़ील के। नाम फिर से, एक क्या है? बेलो होरिजोंटे, फिर क्या है? रियो डी जेनेरियो, फिर क्या है? सेंटोस, फिर क्या है? साओ पाउलो, ठीक है भाई। तो ये आपको नाम याद रखने हैं, फिर से देख लीजिए एक बार, बेलो होरिजोंटे, ठीक है, रियो डी जेनेरियो, फिर साओ पाउलो, फिर सैंटोस। तो बी आर एस एस ये आप याद रखेंगे, इंडस्ट्रियल सेंटर्स हो गए, ठीक है भाई। तो ये बात हो गई अपनी। अब आगे बात करते हैं सैंटोस के बारे में। आपको याद रखना है सैंटोस के बारे में कि सैंटोस जो है ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट कॉफ़ी एक्सपोर्टिंग पोर्ट है। सैंटोस, सैंटोस क्या है? वर्ल्ड का लार्जेस्ट कॉफ़ी एक्सपोर्टिंग पोर्ट है। इसके अलावा क्या क्या एक्सपोर्ट किया जाता है कॉफ़ी के अलावा? कॉटन हो गया, इसके अलावा कोकोआ हो गया, आयरन ओर हो गया, वुड हो गया और शुगर हो गया, ये सब कुछ भी है। ब्राज़ील का जो कोस्ट लाइन है वो काफ़ी कैसा है? कटा फटा है। इस वजह से वहाँ बहुत सारे पोर्ट्स और हार्बर्स बन गए हैं। अब देखिए यहाँ तो इतना क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है, सॉरी, लेकिन जब आप थोड़ा क्लियर मैप में देखेंगे ब्राज़ील को, जैसे यहीं देख लीजिए, ये अब कितना कटा फटा यहाँ दिख रहा है, ये देखिए, ये है ये, तो इसकी वजह से यहाँ बहुत सारे पोर्ट्स बन गए हैं।
फिर और ज़्यादा पोर्ट्स बन गए हैं तो वहाँ पॉपुलेशन डेंसिटी भी इसीलिए ज़्यादा। हमने स्टार्टिंग में ऊपर बात की थी कि ब्राज़ील का जो ईस्टर्न पार्ट है वहाँ पॉपुलेशन डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा है। साओ पोलो जो है, साओ पोलो जो है ये सदर्न हेमिस्फीयर का, पूरे सदर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे हैं, वहाँ की ये लार्जेस्ट सिटी है। भाई सदर्न हेमिस्फीयर में ज़्यादातर जितने भी हाईली डेंसिटी पॉपुलेटेड एरिया हैं वो साउथ अमेरिका के अलावा सारे के सारे नॉर्थ हेमिस्फीयर में हैं। तो ये साउथ सदर्न हेमिस्फीयर में ये लार्जेस्ट सिटी में आता है, ठीक। और अगर ओवरऑल इसकी रैंकिंग की बात करें तो भाई ये टोक्यो, योकोहामा जापान का हो गया, न्यूयॉर्क हो गया, मैक्सिको सिटी हो गई, उसके बाद ये फोर्थ नंबर पे आता है। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट हो गया। इसको और क्या बोला जाता है, मैग्निफिसेंट टाउन बोला जाता है, मैग्निफिसेंट टाउन बोला जाता है। और ब्राज़ील की अगर बात करें तो ये सेकंड लार्जेस्ट टाउन हो गया। ब्राज़ील में टाउन वाइज अगर बात करें, सिटी वाइज तो ये फोर्थ नंबर पे आ रहा है, टाउन वाइज बात करें तो ये सेकंड लार्जेस्ट टाउन हो गया। अच्छा, इसके बाद अर्थ समिट 1992, अर्थ समिट 1992 यहीं हुआ था, हैं। और कोपाकबाना बीच की बात हो ही गई है, है ना, रियो डी जेनेरियो के पास ये। और गुआनाबारा बे भी यहीं पे है। चलिए अब बात कर लेते हैं अर्जेंटीना की। अर्जेंटीना का बहुत डिटेल में ज़्यादा बातें नहीं हैं, थोड़ी सी बातें देख लेते हैं। तो भाई सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है साउथ अमेरिका की, एक तो ये आपको याद रखना है। या ये इसकी जो भी प्रॉस्पेरिटी है, जितने भी इसकी समृद्धि है, वो किस वजह से है, पेम्पास की वजह से है, जो यहाँ का टेम्परेट ग्रासलैंड है। और जो अर्जेंटीना इसकी हाइट बहुत ज़्यादा नहीं है, प्लेन एरिया है, लो लाइंग कंट्री इसको कहा जाएगा, ठीक, हाइट ज़्यादा नहीं है। और इसके वेस्ट वाले पार्ट में एंडीज़ माउंटेन है, और अगर ईस्ट की बात करें तो अटलांटिक ओशियन है। टेरा डेल फ्यूगो जो है, टेरा डेल फ्यूगो जो है ये अर्जेंटीना के साउथ में है। और ख़ास बात क्या है कि ये मैगलन स्ट्रेट से सेपरेटेड है, इसकी बात हो चुकी है। और ये जो आइलैंड है इसका हाफ पार्ट अर्जेंटीना का है और हाफ पार्ट किसका है, चिले का है। क्लाइमेट की अगर बात करें तो यहाँ का क्लाइमेट टेम्परेट टाइप का है, क्योंकि आप कहाँ जा रहे हो, पोल की तरफ जा रहे हो। साउथ अमेरिका के आ, उस कंट्री की हम बात कर रहे हैं जो ज़्यादा किस तरफ लोकेटेड है, पोल की तरफ, तो ऑब्वियसली इसलिए यहाँ का टेम्परेचर, यहाँ का क्लाइमेट कैसा है, टेम्परेट है। फिर अब अगर बात करें रेनफॉल की, तो नॉर्थ से अगर हम साउथ की तरफ जाएंगे तो रेनफॉल कम होता जाएगा, ठीक है। पोल की तरफ जैसे जैसे हम जा रहे हैं रेनफॉल कम होगा।
इसी तरीके से अगर ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाएंगे तो भाई देखिए ऐसा है कि ये अपना कंट्री हो गया इस तरीके से, तो आप ईस्ट में कहाँ, ईस्ट में क्या है, कोस्टल एरिया है, समंदर के पास हो तो ज़्यादा रेनफॉल होगा, और जैसे जैसे वेस्ट की तरफ जाएंगे डिक्रीज होता जाएगा, ठीक। अच्छा, रेनफॉल जो भी हो रहा है वो होता कब है, समर में होता है। और यहाँ की जो मेन वेजिटेशन है वो क्या है, ग्रास है। और ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ का जो क्लाइमेट है वो कैसा है, टेम्परेट टाइप का है, है ना, शॉर्ट है, सॉफ्ट है। और पेम्पास की हमने बात कर ही ली है। पेम्पास एक स्पेनिश वर्ड है और इसका मतलब होता है, मीनिंग है इसका extensive plain area, extensive plain area pampas, ठीक। पेम्पास के नॉर्थ में, यानी कि ये अपना हो गया, तो यहाँ पे पेम्पास है, पेम्पास के नॉर्थ में यानी इस वाले एरिया में यहाँ एक दलदली इलाका है। ये इस एरिया को क्या बोलते हैं, ये जो ग्रास लैंड इसको क्या बोलेंगे, ग्रान चाको, ग्रान चाको, ठीक। चलिए भाई, और यहाँ एक इम्पॉर्टेंट ट्री मिलता है, इसको क्या बोलते हैं, क्यूब्राको एक्सब्रिकर, इसको बताया था हमने। और जो क्यूबाक्रो, क्यूब्राको का जो बार्क है उससे क्या मिलता है, उससे हम टैनिन बनाते हैं और इसको लेदर को टैन कर, टैनिंग करने में उसको हम यूज़ करते हैं। जो ईस्टर्न पार्ट है पूरे अर्जेंटीना का, वहाँ मेनली एनिमल हस्बेंड्री होगा, लेकिन जो वेस्टर्न पार्ट है वो ड्राई है, वहाँ पे केवल शीप का रियरिंग होता है, भेड़ का पालन ही केवल किया जाता है। अगर जैसे हमने फजेंडा बताया था वो क्या थे, वो कॉफ़ी के स्टेट थे, यानी कॉफ़ी का वहाँ प्लांटेशन होता था। इसी तरीके से बड़े-बड़े जो एनिमल हस्बेंड्री के सेंटर्स होते हैं उनको बोला जाता है स्टैंसिया। उनके लिए वर्ड क्या है, स्टैंसिया। तो स्टैंसिया क्या है, ये वो सेंटर्स हैं जो बहुत कुछ लोग होते हैं जिनके पास पैसा होता है, वो बड़ी ज़मीनें खरीद लेते हैं और वहाँ पे फिर क्या करते हैं, एनिमल हस्बेंड्री करते हैं। तो उस एरिया को क्या बोलते हैं, उस सेंटर को क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं स्टैंसिया, ठीक है। और इनकी जो जानवरों की देखभाल करने के लिए किनको रखा जाता है, गुआचो को रखा जाता है। किनको रखा जाता है, गुआचो को। बात पहले हो चुकी है यूरोपियन और अमेरिकन के, ये कॉम्बिनेशन से ये जो है रेस बनती है, नस्ल बनती है। अर्जेंटीना फेमस है कैनिंग के लिए और एक्सपोर्टिंग मीट, मीट को ये पूरा केन में पैक करके ये एक्सपोर्ट करते हैं, इसके लिए फेमस है। और भाई जो पेम्पास रीजन है वहाँ, वहाँ वीट भी होता है, मेज़ भी होता है, अलसी भी होता है। इसके अलावा शुगर केन और कॉटन भी वहाँ की इम्पोर्टेंट कैश क्रॉप्स हैं। तो कैश क्रॉप्स वो होती हैं जिनको कि इंसान जो फार्मिंग कर रहे हैं वो केवल बेचने के लिए ही कर रहे होते हैं, अपने यूज़ के लिए नहीं कर रहे होते हैं। अपने यूज़ के लिए इतना नहीं उनको प्रोडक्शन करना होगा, चाहे वो कॉटन का हो चाहे शुगर केन का हो। फिर इसके बाद अल्फ़ा अल्फ़ा की बात पहले हो ही चुकी है, एनिमल्स के लिए यूज़ होती है। और यहाँ के जो ज़्यादातर लोग हैं, क्योंकि यहाँ क्या है एग्रीकल्चर चल रही है, तो उनका ऑक्यूपेशन ही मेन क्या है, एग्रीकल्चर है। तो हमने पहले ही बात कर ली थी कि एग्रीकल्चरल लैंड अर्जेंटीना में ठीक ठाक है। मिनरल रिसोर्सेज क्योंकि यहाँ कम है, हमने देखे मिनरल रिसोर्सेज की ज़्यादा बात अर्जेंटीना में की ही नहीं, तो इसलिए यहाँ इंडस्ट्रीज़ जो मिनरल पे बेस्ड है वो ज़्यादा डेवलप नहीं हो पाई हैं। पेट्रोलियम ऑयल है जो अर्जेंटीना से मिलता है, और यूरो, यूरेनियम का भी यूज़ किया जाता है एनर्जी जनरेशन के लिए। ब्यूनोस आयर्स इसकी कैपिटल है और यहीं पे सारी की सारी जितने भी इंडस्ट्रीज़ हैं उनका कंसंट्रेशन है ब्यूनोस आयर्स में। और यहाँ ये एक इम्पॉर्टेंट रेलवे जंक्शन भी है जहाँ सारे जो रेल रूट्स हैं कन्वर्ज होते हैं वहीं पे आके मिलते हैं। और ये एक इम्पॉर्टेंट पोर्ट भी है किसका, अर्जेंटीना का। और सबसे ज़्यादा अगर ट्रांसपोर्ट की अगर बात करें, मोस्ट डेंसली जो नेटवर्क है वो कहाँ मिलता है, साउथ अमेरिका का, अर्जेंटीना में ही मिलता है, है ना। और जो हाई एल्टीट्यूड वाले जो नेटवर्क हैं, जैसे ट्रांस इंडियन रेलवे नेटवर्क हो गया, वो भी यहीं पे मिलता है, एंडीज़ को वो पार करता है। तो भाई ये थी बात साउथ अमेरिका की। साउथ अमेरिका का जो कॉन्टिनेंट हमने स्टार्ट किया था वो यहाँ पे ख़त्म होता है। धन्यवाद।